हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं देख मुझे और सोच क्यों तड़प रहा है तू हलो हलो पापा पापा जल दिया एक कामकर वी रांटी को बुला ले बगल से जहना मेरा बादर बच्चाना बादर बच्चाना मेरा मैं आरो मिटा यह रिख रीडा इसे पिश्नादू तही निस इसकिया पापा पापा का सत्पोच्छया आपके आवस की निया आरे यह यह पापा पापा मेरा अटी आ गए हम उनके साथ हॉस्पिटल जा रहे आपके सीथ हॉस्पिटल आ जाईगा हाँ ठीके हॉस्पिटल तेक्षिए थे तेक्षिए कि अपने बेटू का फेवरिट पोप खार कि अपके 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 आगाएं अपके अपके की अपके अच्छान पेरा बेटा हम दोनों को यह सचाए स्विकार करने पड़े हैं आप कभीव लोट करनहीं आ सकता हूँ कि आप बस अबे बाल आके दे दो उच्प आपने आग host प्रश्माइब अंधरा जुग जुग जियो खुश रहो, प्रसन्न रहो तुम दोनों के जोड़ी सरा बनी रहे हरे, इनके जोड़ी तस चाक्षी के लिए बनी है इसके बिना तो ये दोनों ही अधुरे है विटा वैसे साक्षी जब हम छोटे थे न तो हमारी माभिया में छोड़कर चली गए थी हम जानते हैं मा की कमी कोई दूसरी औरत पूरी नहीं कर सकते लिके क्या हम तुम्हारी दोस्तपन कर रह सकते हैं हमसे दोस्ती करूगी आप दूश्मन है हमारी बूश्मन मिस्पोक सप्पी को जाएगा मिस्पोक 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 जाएगे सरी, मूपे टेप वर आसपास घून देख்கर लगए मडर यहीपे वोगा है और देख्के लगए जैशेशे मारने से पहले इसको काफी टॉचर क्या है मडर भी क्या विल्डिंग एरिया में जहें नाइट डूटी पर था सर मैंने विल्डिंग सेकेटरी के साथ यहां के सारे सिसीटीव फोडेश चेक की है विल्डिंग का यह पोर्शन सिसीटीव रेंज में आता ही नहीं है काट को मारके किसी रेजिडेंट के फ्लैट में कांट तो नहीं कर दिया किलर में सर इस वक तो ज़रता लोग सो रहे है पता नहीं चल पारा है कि आकर यहां पर हुआ क्या है पता तो करना पड़ेगा ना राहूल कि काट को मारके किलर क्या करने वाला था सर सर यही पास में एमजे रोड़ का एक मर्डर हुआ है वाट यह को और मज़ा है बधाई हो बेटी हुई है और बच्ची की मा कैसी है मा और बेटी दोनों ठीक है पर बच्ची की पिता कहा है कुछ फॉर्मालिटीस पूरी करनी है सिस्टर हम भी बस उन्हें का इंतिजार कर रहे हैं पता नहीं कहीं पस गए होंगे आ जाएंगे अग इस लाश्की भी बिल्कुल ऐसी कंडिशन है जैसी सुसाइटी के गेट पर सेक्योर्टी गाड की लाश की थी और ये फोन और सर यहां भी खून के धब्बय है और बॉड़ी डंप नहीं की गई शायद मडर यहीं पे हुआ वहां सुसाइटी के गेट मडर हुआ और यहां रोट के ओपर खुले हां सब दोनों एरिया में तीन किलोमेटर का डिस्टंस है लगता है सब दोनों का मर्रार एक ही है हलो पापा आज तो आपने हमें दिखाई दिया आपको तो गुछ हमारी पड़े ही नहीं है इस वक्त में भी आप हमारे साथ नहीं हो एक नए मेरी बास सुनिये में इंसपक्टर हेमंत माथौर भोल रही हूँ इंसपक्टर पर ये तो भी पापा का नमँबर मेर पापा का है फ़ना आप कहां रहते हो आपका अपगा एड्रेस क्या हो हम वहां के बात करते है हम तो अब अब यह हॉस्पिटल में है कौन ना होस्पिटल मेरा नाम साक्षी, रीना मेरी मम्मा, पर मेरे पापे का है, क्या हो मेरे पापे को? आप, आप कौन? मैं इनकी पडोसी रूसर, लेकिन हुआ क्या है? आप एक निट जा मेरे साथ हैं बुब्ब, विवे का फोना में इस लाश्ट के पास मिला विवे! आप! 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 कर दो! कि एना!! कि एना चालोँ? कँ एजा के एज्नी एज कि एजा कि एजिती? कि एसे मन्दा एजी! कि एना!! कि एना चालोँ? बिली, बिली! यह सोचकर मेरे.. मेरे रॉंग्ते खड़े हो गए कि जब एक नवजात बच्ची जन्म ले रही थी उसी तोरान उसके पिता का बड़ी बेरहमी से खतल किया जा रहा थी यह आपसी रंजिश थी, यह पर एंगल कुछ और था, कतल सिर्फ विवेक का ही नहीं हुआ था, बल्कि एक बज़ूर्ग सेक्योर्टी गार्ड जो नाइट ड्यूटी पर था, यह रात उसकी भी आखरी रात थी, एक ही रात में दो-दो मदर्स, दो मदर्स यह पर दो हाराहूल, सरे सोसाइटी के हर घर में पता किया हमने, लेकिन यहाँ पर कहीं भी लूट पार्ट की कोई बारदाती हुई है, तो इसका मतलब यह है कि किलर सिफ सिक्योर्टी गार्ड के कदल के इरादे से ही आया है, खलाल तो ऐसे ही लग रहा था, तो आगे बढो रहूल, कोई दिलाई नहीं चाहिए मुझे, ओके? राइट सर, सर विवेक की वाइस से बात की नने, वो सिक्योरेटी गार्ड विवेक करदू का चाचा लगता था, वाट? और दोनों मुर्डर्स की मॉर्डर्स ओपरेंटी सेन है, तो क्या यह दोनों मुर्डर्स अनेक्टे नेक द जब उसे खुद दिलासा की ज़रत है, उसे अपने बच्चे को चुप कराना पड़ा है, और सर, बड़ी बेटी तो यकीनी नहीं कर पा रही, कि अब उसके पापा कभी लॉट कर नहीं आएंगे, इस वक्त हमें रिना से बात करने की कोशुच करने ही जए, आजो, जीना, मैं समझ सकता हूँ, यह सही वक्त नहीं है आप से बात करने का, पर हमारे कुछ सवाल है, जिनका चवाब हमें जल से चल चाहिए, जब, कौन कर सकता है ऐसा, जिसने आपके पती विवेग और चाचा विश्वना आपको इतनी बेह रहमी से महाँ डागा, किसी पर शब है आपको? हाँ, मेरा भाई और मेरा बाप, अन लोगों को हमारी कुछ न कभी रास में आई थी, इरेक जी, एक बेटी के बाप ओके मिए पहन बेटो ले ना लेका, जब, हमारी का भाई इसे मारने के? हम भी वेग जी से चादी करें के, हमें आप रोग नहीं पाओगे, शुप, एक शरम, इस आदबी ने अंदा करते हैं तुझा, इसके लिए आपने बाप को आखे दिखा रहे तो? कौनसा बाप और कौनसा भाई? जो हमारी मा के नहीं हुए, तो हमारी क्या होंगे? मैं और मेरी मा, हम दूसरों के घरों में काम करके घर चलाते थे, तब उनकी शान पे कोई दाग नहीं लगा, लेकिन जब मैंने अपनी मर्जी से शादी की, तो बर्दाश्ट नहीं हुआ उनसे, उन्हों नहीं बारा है, वेवेक जी को और चाचल जी को, सराव उन्हे छोड़ना मत, छोड़ना मत सरुने, रीना का बाप तु ही है? हाँ, लेकिन… अमित का है? क्या कर दिया उसन साब? क्या कर दिया? देखो रहे, अंदर दूड़ो उसको! क्या हो रहा है साब? सीना के पति और उसके चाचा का मडर! क्या बोल रहे हो साब आप? सर या कोई नहीं है! कहा है, अमित? मुझे नहीं मालूम साब और अमित में कुछ नहीं किया साब और रीना तो बस हम लोगों को भसाना चाहती है वो यह ही चाहती है कि हम बाप बेटे अंदर गया है शरम कर कुछ शरम तेरी पेटी ने एक बच्ची को जनम दिया है और उसी वक्त तो ने उसका सुहागर उस बच्ची से उसका बाप छिन लिया आप भाड में जाया इसी मेटी क्यो अपने बाप और अपने भाई की नहीं हो सकी किसे और की क्या होगी? देखे चलो इसको, चलो! क्या? क्या कर रहे? का कर रहे उसाथ? कब मेले हमने बोला था अपने बती से कि इन सब पचेड़ों भी ना पड़े पर उस विवेक का घर मसाने के चकल में उन लोगों से दुस्मनी बोड़ ली तो आपको भी लगता है कि हमें तो और उसके बाप ने आपके पती और विबेक को मारा हाँ, बोलो कुछ भी कर सकते हैं लेकि लेकिन क्या? खाशाम, विशुना जी जब ड्यूटी भी जा रहे थे अपी, साचा साचा, हमारे पैसे कुछ सोचे? हमारा पैसा दिलवादो, तुम्हारे लिए हमसे बुडा कोई भोगा नहीं बता रहे तुम्हें आराम से गर में बैटके बात दो entire i came या तो तुम्हारे और वेugě के बहिए टूबो डिये अव्यारा राम से बात करे तो तुम्हारे और उस वेटके बहिकवे उन हम्ने लगाय थे आप चोड़ू आणिशे पता रहा हूं मैं! कौन था वह आदमी? कुछ मालूम है आपको? वो तो मालूम नहीं लेकिन हमारे पती का भी बहुत पैसा डुबा था इसमें और वो भी विवेक के कहने पे लगाये थे विवेक के कहने पे? यह विवेक नहीं कहा पैसा लगवाया था उनसे? अब प्रीना से ही पूछे, उसे सब पता होगा! यह देखो, क्या लान तुम्हारे लिए आज स्मेशल फ्रूट्स इसे कहते है ड्रैगन फ्रूट यह है और यह है कीवी और यह एपल इन्हे खाओ और एपल जैसा ही खुपसूरा थास्ट पुष्ट बेटा दो हुए लेकिन इतने महंगे फल दानी की क्या जरूवत थी? पहले से डिलिवरी का खर्चा सर पे है यह सब देख लूँगा मैं तुम बस यह समझ लो कि हमारी लॉट्री लगने वाली है तुम फिर से लॉट्री के चक्करों में तो नहीं पड़ गया अरे सब कुछ नहीं है अरे वाँ फ्रूट्स हम आके लिए काट देते हैं अरे वाँ क्या बात है दोटगा देखो कितना ख्यार लगती है तुमारा अच्य मुझे लगाने दा कि इतनी अलदी तो उसे घुल बिल जाएगी अभी तो इतनी खुश थी अचानिक से क्या हो जाता है साक्षी को मैंने बताया था ना साक्षी का मन और दिमाग दोनों अपनी मापे गया है पर तुम तो बोलते थी मन्जु दीदी पूरी तरह से अपना मानसिक संतुलिंग हो बैटी थी रिना अब तुम्हें साक्षी को ऐसा माहौल देना है कि अपनी मा को हमेशा के लिए भूचा है पीटा वहाँ क्यों खड़ी हो ऐसे क्यों देख रही हो उमे मेरे मेरी मा मर गई और अब मेरे पापा पेटा हम है नहीं हम तुम्हें ना पिता की कमी महसूस होने ने कि और ना मा की दीना मैं तुमसे कुछ बात करने है चलो चलो जीना हमें विश्वनाथ की पत्नी ने बताया कि किसी आदमी ने विश्वनाथ के कहने पर कहीं पैसा लगाया था और विश्वनाथ ने विवेक के कहने पर लगाया था दोनों का पैसा डूकिया और जिस आदमी ने विश्वनात के कहने पर पैसा लगाया था, उसने विश्वनात को जान से बानने की दंकी दी था. कौन आदमी? यह हम पता लगा रहे हैं. विवेक और विश्वनात में कहा पैसा लगाया होगा? कुछ बता सकती हो इस बारे में? सर मुझे इतना मालूम है कि विवेक जी लोटरी खेला करते थे, उन्हें किसी संतोशी नाम के आदमी का फोन आता रहता था, जब भी उसका फोन आता था, वो बहुत परिशान हो जाते थे सर, यह लो, रोटी, सक्षी बेटा, यह लो रोटी यह लिए था ना, तो वही वापस करना है, तो बार-बार कॉल कर रहा हैंसे Sir, Sir, Vivek के मोबाल में संतोशी के नाम से एक नमबर फीड मिला है परिशान से एक नमबर फीड मिला है, पता करो है नमबर किसके नाम पर फीड मिला इस तुड़ी परिशान से एक नमबर फीड मिली है, मैं उनी से मिलने जा रहा हूँ Sir, उनके मुताबिक यह मडर कल रात तीन बज़े के आसपास हुआ था और जिसका मडर हुआ वो भी एक सेक्योर्टी गाड था ये कल रात राजनगर के एक शौक के भाँ नाई ड्यूटी बढ़ा Sir, ये OC जगे का CCTV footage जहां पर तीसरा मडर हुआ Sir, इस killer का फेस कवर है, इसलिए इसका चेहरा ठीक से दिखनी पार रहा है इस security guard काना, मनोजे और ये Secure Securities का guard का इक नए कौनसी पता ही, क्याना पता है? Secure Securities Secure Securities ये विश्वनाद BC Agency का guard था ना? Right, Sir और विश्वनाद की बीवी ने भी इसे आइडेंटिपाई किया है सरी वही आदमी है जिसका कल चाहां विश्वनाद से जगड़ा हुआ था पिछली सोला गंटों में तीन मटर हो चुके हैं वो भी एक ही तरह की मॉट्स ओफरेंडीज है के किलर हमारे इलाके में दो मटर करके तीसरा मटर ज्राज जंगर में करने चला गया यो किसी दूसरी इलाके में भी तो ऐसा कर सकता है हम इसको बिल्कुल लाइटली नहीं ले सकते राइट सार इसलिए CCTV ग्रैव हमने सभी थानाक चेत्रों में सर्कुलेट कर दी है इसका मकसब क्या है अगर हम विश्वनाद की वाइफ की बात माने तो विश्वनाद का इस आदमी से पैसो के लेंदेन को लेकर जगडा हुआ और विश्वनाद से विवेग नहीं पैसा कहीं लगवाया और एक ही रात में इन तीनों के मटर हो जाते है ये मामना कहीं पैसो के लेंदेन को लेकर तो नहीं है विवेक, विश्वनात और मनोच इन तीनों के फॉन हमें क्राइम सीन पर मिलें और जब हमने इन तीनों के फॉन चेक किये तो इनके फॉन में एक ओनलाइन लॉट्री एप इंस्टॉल मिला सर, हो सकता है कि यह लोग पैसा इसी एप में लगाते हो इस तरह के जो लॉट्री एप है हजारो लोग पैसा लगाते हो इस एप का इन मंदर से क्या लेना दे रहा है अच्छा बब लीना का जो भाई अमित वुगायाव अभी तर इस कार्ड को मानने का अमित का कोई मोटीव ह अमित और मनोज का आपस में कोई कनेक्शन नहीं मिला है लेकिन वो गायव है अभी तर उसको ढूंडने के लिए क्या कर रहे हैं सर हमने अमित के दोस्तों से पता गरने की कोशिश की लेकिन कुछ भी पता नहीं चला लेकिन हमने सेक्योर सेकूरिटी के मैनेजर को यहां पर उसे से कनेक्टेड थे लोटरी भी खेलते थे इन तीनों ने कहीं पर पैसा लगाया था इस बारे में जानते हो कुछ नहीं सर हो सकता है इन तीनों का आपसी कोई जगडा हो लेकिन सर हमारी जंसी का इन हत्यां सो कुई लिन देना नहीं है सर यह संतोशी के कॉल डीटेल्स आ गए लेकिन सर यह आदमी नहीं यह एक औरत है यह देखिए और सर यह संतोशी एमजी रोड के जेजे कॉलनी में रहती है और उस रात वीवेक का फोन दो बज़े तक जेजे कॉलनी में अक्टिव था नहीं विवेक जी हमारे साथ नहीं थे कल तीन-तीन मटर होए अगर हमसे जूट बोला कुछ में चुपाया बहुत पुरी तरह सा फस होगे अब बोलो क्यो फोन करते थी तरे विवेक को वो वो तो है बस वो तो है बस कुछा ब्लकना करते थे विवेक। नहीं मैड़ें हमें पता चलाएं के तुम उससे पैसे मंगा कर थी किस बात के पैसे मंगते थी हमने कोई पैसे नहीं मांगे शर तो फोन क्यो अगर ती ते उसको इतने क्या वचे थी क्या रिष्ठा था तुम्हरा उसके साथ हम पसंद करते थे विवेक जी को तो पच्चों के बाप को किस रिष्टे से पसंद करती थी प्यार करते थे विवेक जी से और विवेक जी भी हमसे प्यार करते थे वो तंग आ चुके थे उस रीना से और उन्हे तो शक्त था कि बच्चा मी उनका नहीं है वीना से हम तंग आ चुके हैं संदुशी बाद बाद तो हमको पीट देती है और तुम पिट लेते हो क्या करें अपनी बच्ची की वज़े से सहते हैं उसको बस उसका मानसी संदुलर खो चुका है पूरी तरह से पागल हो गई यह वो हमने तो अपनी बच्ची की वज़े से उसे शादी की थी लेकिन वो नाजा ने किसका पाप अपने पेट में लेकर भूम रही थी और हमसे एक बच्ची के बाप से शादी करने थी हमारे संद की नर्ग बरा थी उस रीना ने अपना पाप छुपानी के लिए शादी की थी विवेक जी से, हमें पक्का यकीन है कि उसे ने मरवाया है विवेक जी को विवेक के साथ तो सिक्योर्टी गार्ट का भी मड़र हुआ और उनमें से एक विवेक का चाचा था विवेक जी ने अपने शाचा को भी सब कुछ मेता दिया होगा लेकिन मड़र वारी राद विवेक का फोन यही पर एक्टिव था और उसकी लाज मिया से कोची दू एम जी रोड पर मिली है में तुम्हें क्या लगता है तुम्हारी बातों में जाएंगे हम हम मारते हैं विव क्या वा शन्तोसी? तुम्हों? में, शन्तोसी में बेहना तुमने दखाता है कि संतोशी एक आदमी है, लेकिन ये तो अवरत है ये अवरत संतोशी है? ऐसा लग रहा है जैसे कि तुम जानती हो इसको सर हमें इतना मालूम है ये विवेक जी अवाराय किसी दोस्त की बहन है हम इसको नाम से नहीं जानते हैं सर लेकिन ये तो जानती होंगी ना कि विवेक अफेर चैड़ा था इसके साथ ऐसे हाथ? नहीं सर सर विवेक जी के बारे Пारे में इतना बुरा मत बोल लिए सर उसने तो यहां तक कहा है कि तुम्हारा दिमागी संतोलनण ठीक नहीं है तुम्हें शक करने की बिमारी है तुम्हें गुज़ा आता है मार पीट करती हो बाग बाग पे, यहां तक यह बच्च अब यह बच्चा भी विवेक का नहीं है नहीं सर, सर यह जूट है, सेची नहीं है यह किन हमें समझ में नहीं आ रहा है वो औरत वही सब कुछ क्यों बोल रही है जो विवेक जी हमें बोला करते थे एक में, तुमारे कहने का मतलब क्या है सर विवेक जी अपनी पहली बीवी, मन्झु, मन्झु के बारे में भी ऐसा ही बोला करते थे हमे रीना, मन्झु ने मेरा जीनए हराम करक्ma है उसका पागल्पन दिन बदिल बढ़ता ही चला जा रहा है शक करती है मुझे तुम इत्ता सब सह क्यों रहे हो सिर्फ बेट्री के वज़े से उसको जेहल रहा हूं मैं नहीं तुम अगर ऐसा है तुम मंजू से तलाक लेलो ना हम यह जोच रहे हैं यह जल्दी छुड़काना पना चाहते उससे बस सर तलाक तो नहीं हुआ था उनका लेकिन अचालक कुछ तेनों बाद उनकी पहली बीवी मंजू की मौत हो गई फिर हम दोनों ने शादी कर ली थी भी मंजू की मौत कैसे उनी थी? सर उसकी दिमागी हालत सही नहीं थी वो छट से फिसल कर किर गई थी सर अभी थोड़ी देर पहले मोकुन नगर में भी एक सेक्योरिटी गाड का मटर हुआ है क्या? और चौकाने वाली बात यह है कि यह गाड भी सेक्योर सेक्योरिटीज में काम करता था विछले 24 गंटों में एकी सेक्योरिटी एजनसी के तीन-तीन गार्स का मटर और साथ में विवेक का भी हो क्या रहा है यह यह कोई सीरेल किलर तो नहीं है जो एक के बाद एक मटरस किये जा रहा है इससे पहले कि और मटरस करें हम इसे ही रोखना होगा अपना नेट्वर्क एक्टिफ करो और टीम को बलो कोई खनी जाएगा बिल्कुल टाइम नहीं है मारे पास साक्षी बेटा बिल्कुल दरों लगतो मैं तुमारी पहली ममा बात करना चाहती है आप तो इनकी पड़ोसी है न मीरा जी? क्या विवेक की पहली पत्नी का मानसिक संतुलन वाकरी में खराब था? हाँ मैडम देख के तो ऐसा ही लगता था उसे अपनी सुध भी नहीं थी शायद इसलिए टेरिस पर से वो पिसल के गिर गई हूँ मामी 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 उड़ो ना मामी वाकि मा की मौत का बहुत बुरा असर पड़ा साथ सुपर वो अपने पापा पे भी शक करने लग गई मा सही बोल जी थी आप उन्हें मारना चाहते थे और आपने सच में उन्हें अरे बेटा ओश में इव जानता हूं कि तुव अपने मा से बहुत पार ते लगिन हम भी तो तुमसे उतना ही पार करते रहा अरे हम क्यों करेंगे यहाएता जो कई तुम्हारी मारा लेकिन मैं जानती हूं Vivek शाक्सी और बांजू दोनों का बहुत खयाल रखता ता और ये विवेक और रिष्टा कैसा था? रिष्टा बहुत अच्छी है मेडम उसने आते ही शाक्सी को संभाल लिया और आने वाली बच्ची के लिए भी बहुत खुश्टेवले बेसबरे से इंतजार कर रहे थे रिष्टा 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 जन्दम बिहार में भी एक मर्डर और हुआ है। फॉट? एक और मर्डर? हाँ सर, और इस बार मर्डर घर में हुआ है। जयन सर, जिस आजमी का मर्डर हुआ है, उसका नाम विक्रम है। और यहाँ आईविटनिस के मुताविक उन्हों ने घर के पास वैसे ही किसी आदमी को देखा जैसने रेंगोर पहना हुआ था। यह विक्रम भी सिक्यूर्टी गाड था? और यह विक्रम एक प्राइविट लिमेटेड कंपनी में मैनेजर। इन पांच विक्रम का आपस में कोई ना कोई करेक्शन जरूर है। सर, कही यह कोई सीरियल किलर तो नहीं? जिस तरह से मडर किये जा रहा है, यह कुछ भी कर सकता है। इसको हम बिल्कुल लाइटनी नहीं ले सकते हैं। शेहर में जित्री भी पेट्रोलिंग टीम है, सब को लेट करो, यह पूरे शाहर में गस्त लगाए। आईये सुरूर। सर, यह दिखिए। सर, शायद इसका मरडर भी कल रात को ही हुआ है। सर, इसके सरफर भी वह सही घाल है। इसका किलर भी वही है। यह आज़ पात चेक करो अच्छा से, शायद कोछ मिला है। शायद कोछ मिला है। सर! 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 सर, सर यह दिखिए। कि तो जिंदा है? एमबेलेंस बोला, फास्ट। और यहाँ हार जगे अच्छी से चेक करो, कोई भी जगे छूटनी नी चाहिए। मूब! सर! तो कल रात उसने दो लोगों को टार्केट किया है। अभी तक दोनों के पहचान पता नहीं चलिये सर। लेकिन उनमेंसे एक आदमी जिंदा है, बहुत बुरी तर एक हायल है। इसलिए हुस्पिटल पेजबा दिया हुसा। पिछले च्छतिस घंटों में च्छय लोगों को मार चुका है। और साथ वा मन्ने के कागार पे। कुछ नहीं कर पा रहे हैं हम, कुछ नहीं। उस आदमी का पचना बहुत सरूरी है। शहीद उसे हमें कोई कलूं मिल सेगे कि वह क्यूं करना ऐसा और कौन है। और विश्टों विक्टिमें उनकी फटो भेज़े मुझे। कुए। सर। सर। मैंने चेक किया था। ये विवेक भी हमारी एजंसी में सेक्रिवडी गाड था। तो ये बात तुम नहीं से पहले के नहीं बताई था। सर। मैंने अब ही चेक किया तो मुझे पता चला। लेकिन एक साल पहले इसे दूसरी जगा नौकरी में लगे थी तो हमारी जंसी में काम करना बंद कर दिये रहे था। तो मनोज, विश्वनात, विवेक और ये फोर्थ श्याम ये सब के सब तुमारी अजंसी के गाड़ और ये फिफ्ट विक्रम सिंग प्रेजेंट में जिग्मा प्राविट लिमेटेट कंपनी में मैंनेजर जा। इसका कोई कनेक्शन है तुमारी अजंसी से? जिग्मा कंपनी? नहीं सर, मुझे इसके बारे में कुछ नहीं पता। और सर, मैं किसी विक्रम सिंग को भी नहीं जानता। एक और मेंटर हुआ है चटा, यह और यह साथ वा, इसको भी जान से मानने की कोशिश की गई है। कौन है यह जानते हो इनको? अब मैं ऐसे कैसे पहचान सकता हूँ। इतने लोग हमारी जंसी में काम करते हैं। मुझे तो यह भी समझ में नहीं आ रहा, यह सब क्यों हो रहा है। ए, उठा इसको, उठा। चेक करें इसको ले के चलो देखो करा कुछ भी हमसे चुप हाँ पूजा सरीना के भाई अमित को हमने पकड़ लिया है और सथ ड्रग्स मिलें उसके पास। आपी इंपर अभाई यह पार अभाः आप पॉस्तों के ताथ पाटी कर रहा था पैर में छोट के से लगे? अशे नाशेमे था तो पैर पेर पैर उआ चड़ गई अशे में खोस को दिया इतना नाशा क्या कि विवो ने सारे लोगों के बर्दिया तूमें? मैंने किसी को नहीं मारा? मारना होता तुम हो.. वो वो वेड को मारता ना? बागे को क्यों मारोंगा? यह सारा कांडन न..रेना का है वो मुझे फचारी है दॉज में रही है यह भिशा कर रहे है अब जानते नियों उसको, जो अपने भाई की नहीं रही, बाप की नहीं रही, वो किसी और के क्या होगी? यह से क्यों देख रही हो? वोई नाइट ड्यूटी नहीं करते हो तुम जिसे फैक्टरी में, सब मालूम कर लिया हमने, दोका दे रहे हो ना हमें? तुम्हें नहीं छोड़ेंगे, तुम्हें नहीं छोड़ेंगे अर्व! अर्थेनी हुई तुम्हें कोई! नहीं हुई यह गलत प्रामी मुझे! अरे! क्या तुमने सच में हमारे पापा को? यह क्या बोल रही है, Sakshi? लेकिन यह सच है, वो आदमी हमारे साथ जो कर रहा था, वो उसने तुम्हारे मां के साथ भी वही किया था! वो दोके बास था! सारे मर्द एक जैसे ही होते हैं! लेकिन अब, लेकिन हम हमें तुम्हारे लिए और अपनी बच्ची के लिए जीना है! हम एक नई जिंदगी शुरू करेंगे साक्षी! एक नई जिंदगी शुरू करेंगे हम! खामोपिष जी, अकाउंट में पैसे आ गया है! जी! साक्षी हॉस्पिटल का बिल चुकाना है ना? तो इसलिए पैसे मंगवाए थे! पर ये मुकेश है कॉन? जिसने आपको पैसे बेजे? आप हमें बना रही हो ना? नहीं साक्षी! तुम हमपिश अब कर रही हो! तो फिर ये मुकेश है कॉन? अब नहीं जानते सर वो कौन था वो अचानक्षे आया और उसने सर पर बाहर कर दिया सर वो ये मुकेश रचाना ना करते हैं प lifetime सामने को मार दिए जो मेरी जान बचाना चाहता मुझे लगा तो मेरी जान देना चाहता ताаз Miuto आप मेismis को मार दिए भाग गया और वह होग गया उल एक है तुम काम क्या कड़ते हैं जब से पढ़ाई पूरी किये तब से काम ने मिला सर, जॉब ढूंड़ा हूं सर अच्छा वो दिखता कैसा था जिसने तुम्हें मानने की कोशिश किया अंधेरा काफी था सर, या कियो सर स्केज़ुन वा सकते हैं उसका कोशिश कर सकता हूं सर ठीक है, अपने घरवाले वा नंबर दो हम उने इन्फरम करते हैं ने ने सर, मेरी माँ को हार्ट को गा में सर अगर उनको मेरे बारे में पता से लगा तो सर, खामखा परिशान हो जाएगा मैं ठीक हो सर, मैं खुछ चला जाओगा ठीक है, स्कैजून अí को भाद तुम भर जा सकता है सीर, विकरम सिंह जिए जिगमा कंपनी के लिए काम करता था उस कंपनी के सिक्रिडिए अजंसी से एक कनेक्शन मिला है कैसा कनेकशन? अस कंपनी को ये सिक्रिटी अजंसी पहले गार्स प्रोथ किरा दी थी लेकिन एक साल पहले उस कंपनी ने इस एजेंसी का कॉंटेक्ट टर्मिनेट कर दिया लेकिन सिक्यूरिटी एजेंसी का मैनेजर तो बोल रहा था कि वह जिगमा के बारे में कुछ नहीं जानता हाँ सर और अब वो बोल रहा है कि उसे याद ने क्योंकि ये सब एक साल पहले हुआ था बाइदर भी इसका कॉंटेक्ट की ओटेडमिनेट हुआ था सर धरेसल एक साल पहले इस कंपनी में भी एक सेक्यूरिटी गार्ड का मटर हुआ था और वो गार्ड भी इस Secure Securities के लिए काम करता था मतलब इस कंपनी में कुछ तो जोल है सर मुझे तो इस कंपनी में भी कुछ ठीक नहीं लग रहा है मुझे पता चला है कि जिस गार्ड का मर्डर हुआ था उसका केस इस कंपनी ने दवा दिया कि जिस को कोछ पता ने चल ने दिया अच्छे एक साल पहले जिस गार्ड का मर्डर हुआ था कौन था वो? देखो साक्षी मुकेश जी हमारे भाई जैसे है वो प्लेस्मेंट एजनसी चलाते है उन्होंने ही हमें एक बड़ी कंपनी में इस सफाई कर्मचारी की नौकरी दिलाई थी जहां हम तुम्हारे पिता से मिले थे चलो पुटो याँ रीना तुम इतना कुछ जानते थे रीना लेकिन तुम थे हमसे अब कुछ बताया है क्यो नहीं? सर आप क्या बोल रहे हुँ? अब ही तक हमें ठीक से ये पता नहीं चला है कि विवेक horseamt Joshika Fast General थी तुम इस बारें जानते ती या नहीं जानती थी लेकिन विवेक कार थीक वेक से जानती टीकार था यह तुम अच्थी तरह से जानती री क्योंकि वो उसी कंप़नी में स् incentives जिखमा में जहां पर तुम सभाई करमचारी ते तुम उन सभी गार्स को जानती थी जिनके एक के बाद एक मडर्स हुए है क्योंकि वो उसी कंपनी में के गार्ड थे जो चुपाया हमसे जो नहीं बताया सर आपने जो खुछ भी पूछा मैंने बता दिया जिखमा कंपनी के बारे में अब क्या बोल रहे हो एक साल पहले इस सुबोध नाम के गार्ड का भी मडर हुआ था यह भी उसी कंपनी में थे और इसके मडर के बाद तुम्हें और बाकी के गार्स को नोक्सी से निकाल दिया गया थे क्यों जाए विक्रम जी क्या करें आप कुछ नहीं कर रहे है जाए कि दो पमारे गी मुझे जोड़ो थे हएए हए हम वहसाब सफदे़॥ हम वहाँ सवाव सफ़ाई का काम करते थे इसलिए कुछ नहीं कहे पाए लेकिन सुबोत काका नहीं बोला था वो बड़े साब से उस मैनेजर की शिकायत करेंगे लेकिन अगले ही दिन सुबोत काका के स्टोरूम में लाश मिली उसके बाद उस मैनेजर ने सारा केस दबा दिया उसने हमें और सारे गार्ड्स को नौकरी से निकलवा दिया था, उसके बाद कई-कई महनों तो हमें काम ही नहीं मिला, उस मैनेजर ने सब को रास्ते पर ले के आया, उसके बाद उस मैने तेर विक्रम का खुद मडर हो गया, क्यों कर रहा हुग ऐसा, क्या है वज़े इसकी, क सुबोत के अलाबा ये सभी गार्ड उस कंपनी में एक साल पहले काम करते थे, और ये अच्छडा विक्टिम विनोर, इसकी लाज रमेश के साथ, सार, उस रमेश नाम के लड़के नहीं इस केस दो बनवाए, ये तो गलेश है, संतोशे का भाई, शेपिस एजनसी का गार्ड था, हमारे भाईया ने किसी को नहीं मारा है, सर, है का हो, हास अंदोशी, क्या हुआ? बाईया, कहा है अब अभी? अरे, मैं बस एस्टेंपे जा रा था, और डूटी जाने के लिए, पर फोन किया दोनी? बाईया, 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 बाउढेया? पर राईया! कर दो, जिह फोको कमा बार तो, कि एंको रताई साव को और दो का? क्योंकि याच 10 सितंबर है, एक साल पहले इसी दिन मेरे पापा का मडर हुआ था. तेरे पापा का मडर? सुबोध सिंग मेरे पापा थे. उस जिगमा कंपनी में उनका मडर हुआ था. उनके साथ किसी भी काम करने वाले ने उस मैनेजर के खिलाफ मूह नी खोला. इसलिए मैंने सोच लिया, कि आने वाले 48 गंटों के अंदर मेरे पापा की डेथ हने और सिरी के दिन, मैं उस सबसे बता लूँगा! विनोध को तुन ही मारा, पर उसके लाज के पास तुम है बेहोश कैसे मेरा? वो विनोध! वो विनोध जाधा ताकत वरे निकला! उस कमीने ने मेरा ही सहर कोलती हूँ! जब आप लोगोंने मेरी जान बचा ली, तो मुझे समझ ने आया कि मैं क्या करूँ? मेरा अगला टार्गेट वो गनेश था! सोचा, उसका स्केच बनवा दूँगा, फिर उसको मार कर गाड़ दूँगा, और आप लोग उसे किलर समझ का ठूनते रहेंगे! इसके चीखें मुझे मेरे केपन में सुनाई देनी चाहिए! अटार! सही इंसाफ ना मिलने के कई कारण हो सकते हैं लोगों की चुप्पी, शातिर मैनुपलेशन, कमजोर इंवेस्टिकेशन लेकिन एक नाइंसाफी का परिणाम कितना खातक हो सकता है ये पिछले 48 गंटों में हुई वारदातों पर हम जरूर लगा सकते हैं माना एक साल पहले सिक्योर्टी गार्ड सुबोर मडर केस कई रहसे में इस सवालों के साथ अंसुल जा रह गया था लेकिन इंसाफ के लिए लड़ाई आवाज उठाकर लड़ी जा सकती है हत्यार उठाकर कभी नहीं लोगों का खून बहाना एक बुजदली है जिसे रमेश जैसे लोग हिम्मत समझ लेते हैं हमें समाज से ऐसी मानसिक्ता को हटाना होगा जो अपराद और अपराधी को चन्व देती चैहेल कर दो बदिए झाल कर दो करते हैवाज कर दो एह चर कर दो झाल झाल